हाँ जी, तो कैसे हैं आप सब? My self Dewansh Chaturvedi ji और वापस आ गए हैं हम भैया नई वीडियो के साथ। और अब गाइज हम चलाने वाले हैं one two nine three one Mumbai Central Surat A C double decker express. यार Surat A C double decker express, I think guys Ahmedabad A C double decker express होगी। सो गाइस काफ़ी टाइम से मैंने कोई वीडियो नहीं डाली थी, मतलब M S T S के गेम प्ले की विथ कमेंट्री। विदाउट कमेंट्री तो मैंने वीडियो डाली, बट वो थोड़ा मतलब रिलेटिव्स थे घर में, तो यार वीडियो मैं ठीक से बना नहीं पाया था। एंड मैं ट्राई कर रहा था कि गाइस आपको सभी तरह की वीडियोस दूँ, rail fanning, rail works and M S T S सब चीज़ की। सो अभी हमारी जो ट्रेन का है डिपार्चर टाइम हो चुका है वापी स्टेशन से, पता नहीं यहाँ पे इसका स्टॉप होता भी होगा या नहीं। And by the way activity बनाई है मिस्टर पवन महाराज जी ने एंड ये रूट है western bay route by mister Meet Rathod ji. तो चलिए यार अपनी ट्रेन का जो है थ्रॉटल इंक्रीज़ करते हैं और यहाँ से डिपार्ट करते हैं हॉर्न बजा के। हाँ जी, हमारी Mumbai Ahmedabad डबल डेकर ने काफ़ी लंबा हॉर्न मार दिया है। जो भी पैसेंजर्स हैं बैठ जाए भाई, हम कोई गारंटी नहीं लेते अगर कोई पीछे रह गया तो। As far as I know हमारी ट्रेन टाइम पे चल रही है, Ahmedabad Mumbai double decker. And जैसे कि आप सभी जानते हैं कि पवन महाराज जी की एक्टिविटी में ट्रैफिक मिलेगा तो भैया मज़े मतलब मज़ा आने वाला है। बाय the way guys मैंने सोचा था कि आज गीतांजलि एक्सप्रेस चलाऊं, बट मैं वो थोड़ी ओपन करी, वो एक्टिविटी यार थोड़ा स्टार्टअप ना मेरे को सही नहीं लगा। मतलब वो जो एक्टिविटी है शैलेश सेना जी ने बनाई है, I think I don't know Shailesh Sena ji हैं या कुमार जी हैं, जो भी हैं भाई जी, उन्होंने एक्टिविटी बनाई, वो तो हार्डवर्क की तो रिस्पेक्ट करते हैं, बट वो जो स्टार्ट हो गया ना गाइस एकदम से ट्रेन आ रही थी, वो यार काफ़ी मतलब अचानक चीज़ लगी, मतलब थोड़ी हैरान देने वाली। बट ये नहीं है कि वो एक्टिविटी मैं नहीं खेलूँगा, अभी गीतांजलि एक्सप्रेस भी आएगी। एंड एक सर की है ए एम you train की जो वीडियो थी मुंबई से थाने जो भी लोकल है या सी एस टी से, काफ़ी भी वीडियोस का स्पेंडिंग है, उन्हें भी कंप्लीट करना है। एंड भाई हमारी अगला स्टॉप है वलसाद स्टेशन, जो है छब्बीस kilometre, twenty six point three kilometre. Okay so let's see कि हमारा वन थर्टी का एक्शन कैसा रहता है। By the way guys chances तो हैं यार, अगर बीस किलोमीटर से ऊपर की जर्नी करनी है एंड एक सौ तीस किलोमीटर पर आवर की लिमिट है, तो चलिए इंक्रीज़ कर देते हैं जो है थ्रॉटल पावर। एंड जैसा कि आप सभी देख सकते हैं ये डबल डेकर के हमारे कोचेज़ हैं, अभी तक के सबसे बढ़िया डबल डेकर एक्सप्रेस के कोचेज़ अवेलेबल है बाय मिस्टर गौरव कोठारी जी।
भाई अपोजिट साइड का जो है सिग्नल अप्रोच हो गया। चलिए देखते हैं कौन सी ट्रेन आ रही होगी यार। एक सौ तीस की लिमिट है, बट आगे अगर उस ट्रेन का स्टॉप होगा तब तो हाई स्पीड मिलने से रहा। वाह यार, अपना वेब फाइव जो है एक्सेलरेशन काफ़ी अच्छी कर रहा है। अभी मतलब हम पचपन की स्पीड के आसपास आ गए इतनी जल्दी। और भाई जो हमारा वेब फाइव है वो कौन सा वेब फाइव है? वाह यार, गौरव जी का web five. By the way guys, model तो ये अमरजीत सिंह फ्लोरा जी का है। I guess ये जो लोकोमोटिव है ये web five number thirty thousand seventy five, इसका नेम जो है गौरव हो सकता है। भाई आगे चल के रेड सिग्नल तो नहीं आएगा ना? ये हमें येलो क्यों दिख रहा है यार चार किलोमीटर के आसपास ट्रैक मॉनिटर में। और भैया हम आ चुके हैं अब अपनी वेब फाइव के कैब व्यू में। सर जी आप कौन हो? पहले हमें अपना इंट्रोडक्शन दीजिए। आपके साथ ट्रैवल करने में यार हमें सेफ़ नहीं लग रहा है। पता नहीं सर जी कौन है, शांत बैठे हुए हैं यार, ट्रेन चला रहे हैं, चलाने दीजिए थे। भाई कौन सी ट्रेन आ गई? Double two nine double two Gorakhpur Bandra terminus Antyodaya express. वाह यार, रिसेंटली जो हमने अंत्योदय एक्सप्रेस चलाई थी, धमाकेदार यार, ट्रैक साउंड काफ़ी अच्छी गई। And by the way guys, ये अंत्योदय एक्सप्रेस को जब भी नाम आता है यार इंसिडेंट याद आ जाता था वो जो आखिरी में हो गया था हमारे साथ, जिसमें पाँच छः कोचेज जो है हमने प्लेटफॉर्म के आगे जाके खड़े किए थे एंड सिग्नल से I think दस बीस मीटर की दूरी थी, वो ब्रेक होने ही वाला था। भाई स्पीडोमीटर में कितनी स्पीड दिखा रहे हैं? अरे भैंस की आँख, एक सौ बीस। भाई एक सौ बीस पर नहीं चल रही है अपना जो है ट्रेन, अभी नाइन्टी टू के आसपास ही है। बाय the way guys, ये पैसेंजर भी है तो वो चीज़ स्टैटिक है, मतलब वो ऐसे ही दिखाया गया है। अगर हम अभी वन जो एक्चुअल कैब व्यू होता है उसमें होते तो शायद ये एनिमेटेड हो सकती थी, बट अभी जो है एम एस टी एस में कोई भी इतना शानदार जो है कैब व्यू अवेलेबल नहीं है वेब फाइव का।
मतलब हाँ, एक पर्सन का है इंद्रजीत जी का, वो वैसे मतलब थोड़ा गाइस थ्री डी टाइप है, एक तरह से लगता है कि यार वो गेम है। बट जो मतलब अभी आपने देखे होंगे हमजा जी जो ब्रॉडगेज प्रोडक्शन के ओनर हैं, वो जो लोकोमोटिव्स बनाते हैं उनका जो कैब व्यू होता है, वो जो लुक आता है ना, वो चीज़ सबसे अच्छी लगती है। सर जी हम कहाँ पहुँच गए, चलिए बाहर चल के देखते हैं यार। भाई ये हम एफ सेवन दबाते तो यार हमें क्यों बताते हो कि हमारा प्लेयर ट्रेन है ये, हमें तो पता ही होगा ना कि हमारी ट्रेन जो है प्लेयर है। हाँ वो अलग बात है कि हम किसी और ट्रेन पे भी गाइस जंप कर सकते हैं। एग्जांपल आप कोई एक्टिविटी खेल रहे हैं और आपको कोई ट्रेन पसंद आ गई, मतलब जाने वाली, उसकी यार लोकेशन पता करनी है कि वो कहाँ है, तो आप क्या प्रेस कर सकते हैं, ऑल्ट प्लस एफ नाइन। इससे क्या होगा, आपकी सारी ट्रेन लिस्ट आ जाएंगी जो आपकी एक्टिविटी में एक्टिव होती हैं। One two four nine four Darshan express, वाह यार आई सी एफ राजधानी, ये चीज़ देखने में काफ़ी प्यारी लगती है। एंड जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, I think हमें जो अगली ट्रेन क्रॉस करने वाली है वो one nine zero one six Saurashtra express हो सकती है। चलिए जो भी हो भाई, एक सौ तीन के आसपास यार स्पीड आ रखी है, एक सौ तीस के ऊपर हमें जाना होता है, एक सौ तीस की लिमिट है तो एक सौ दस की लिमिट में हमारी ट्रेन भागती रहती है, एक सौ बीस, एक सौ पंद्रह, वो एक सौ तीस में एक सौ दस दो पर ही पड़ी हुई थी। ऐसे कैसे हम थ्रॉटल पावर ही इंक्रीज़ करना भूल गए यार, ट्रेन का भी इसमें कोई गलती नहीं है। भाई अपनी राइट हैंड साइड में क्या है यार, हाईवे चल रहा है क्या? ओ भाई वो बस वाली यार काफ़ी अच्छी स्पीड में चल रहे हैं, बट भैया हमारी डबल डेकर एक्सप्रेस है, हमसे पंगा मत लेना, हम जाएंगे एक सौ तीस पर। चलिए ऑटो पायलट पर रख देते हैं आप ट्रेन। एज एक सौ तीस की गाइस लिमिट जो है हमें फॉलो करनी है, पवन महाराज जी ने लिखा भी है don't over speed, but try करनी कि वलसाड स्टेशन के बाद थोड़ी बहुत स्पीडिंग कर लें। And right now we are crossing Udvada station and कोई मालगाड़ी भी खड़ी हुई है I think. अरे यार ये मालगाड़ी तो नहीं है, ये तो डुअल गोंडा शेड के I think W D M three हैं विथ सिंगल कैब्यूज।
मे बी गाइस यहाँ पे कोई मालगाड़ी हो, बट जो मालगाड़ी के वैगन्स हो वो मेरे ट्रेन सेट में नहीं हो एग्जैक्ट लोकेशन पे। एंड जैसा कि मैंने आप सबको बताया था कि अगली ट्रेन जो हो सकती है वो सौराष्ट्र एक्सप्रेस हमें क्रॉस कर सकती है। एंड ये हमारे सामने आई Saurashtra express one nine zero one six with some web four, पता नहीं यार कौन सी शेड का था, जो भी हो क्रॉस कर गई अच्छी स्पीड में। अब पता नहीं वो अच्छी स्पीड में थी या हम अच्छी स्पीड में हैं। बाय the way हम अच्छी स्पीड में हैं, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, अपना तो एक सौ सत्ताईस की स्पीड मेंटेन हो रही है। और चार किलोमीटर बाद पता नहीं क्यों यार नब्बे किलोमीटर पर आवर की स्पीड लिमिट दिखाई गई है। मे बी गाइस कोई ब्रिज हो सकता है, जो भी है। अब एफ सेवन यार ऑफ कर देते हैं अगर कोई ट्रेन नहीं आ रही, और पता कर लेते हैं कि नेक्स्ट कौन सी ट्रेन आ सकती है। B T P N goods traffic one, अच्छा मालगाड़ी आ रही है, आइए आइए। वैसे तो गाइस मालगाड़ी की क्रॉसिंग में मज़ा भी आता है क्योंकि जो ट्रैक साउंड आती है ना उनकी वो मज़ेदार होती है मतलब। एंड जैसा कि आप सभी देख सकते हैं यार काफ़ी जो है ट्रैफिक है इस एक्टिविटी में, आपको ट्राई करनी चाहिए अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं करी है। आपको पवन महाराज जी की एक्टिविटी में ये देखने मिलेगा कि ट्रैफिक हैवी है, प्लस जो स्टॉक यूज़ किया गया है वो मोस्टली कॉमन है, इसलिए मैं मोस्ट ऑफ the times कोई उनकी एक्टिविटी आती है तो सबसे पहले उसे डाउनलोड करके खेलता ज़रूर हूँ। हाँ मतलब ये चीज़ गलत हो गई, सबसे पहले थोड़ा लेट भी हो जाता हूँ कभी-कभी, जैसे कि अभी हो गया यार। वेब फाइव जी हमारी चिल्लाने लग गए, लगता है कोई स्टेशन आने वाला है। By the way guys F P S भी थोड़ा बहुत एक एक करके यार ड्रॉप हो रहा है, लगता है आगे कोई ट्रैफिक ट्रेन है हैवी वाली, मालगाड़ी हो सकती है क्योंकि मालगाड़ी सबसे ज़्यादा हमारा एफ पी एस खाती हैं। एंड एक वो जो एल एच बी कोचेज हैं गौरव कोठारी जी के। अच्छा ओवरटेक कर रहे हैं हम किसी ट्रेन को at Pardi station, and there is some freight train standing in the loop line. आओ यार मालगाड़ी को मालगाड़ी ओवरटेक कर रही है। एंड जैसा कि मैंने आप सबको बताया था मालगाड़ी आएगी B T P N train और वही है। And we are overtaking one nine five double seven Tirunelveli Jamnagar express. Bye bye आपको तो हमने अरे यार नाइन्टी की स्पीड पे जो है ओवरटेक किया, चलिए कोई बात नहीं, एटलीस्ट स्पीड तो अच्छी थी ना हमारी। बाय the way यार अगर हमारे हाथ में होती है ट्रेन तो हम तो देखते नहीं भैया, आराम से चलाते एक सौ तीस पे।
जी हाँ गाइस, जैसे कि मैंने आपसे को बताया था कोई ब्रिज हो सकता है और वही है यार। जब भी जो है यहाँ की स्पीड लिमिट नाइन्टी कर रखी है इन लोग ने। बाय the way अगर रियल डिस्टेंस रूट है तो गाइस स्पीड लिमिट वगैरह भी रियली लगानी लगाएंगे ही। काफ़ी हार्डवर्क किया है मीत राठौर जी ने। बाय the way इस रूट का अपडेट भी आने वाला था, बट दोनों वो आएगा भी या नहीं अब फ्यूचर में। अगर आ जाता तो यार काफ़ी मतलब शानदार होता गाइस ये इसका रूट का अपडेट। यस, वो जो सेक्शन कवर कर रहा था I think वो कॉन्कन साइड का था। Zero nine four one six Ahmedabad Madgaon weekly Ganpati special with some web four. और अब हमारे ऑटो पायलट जी इस ट्रेन को जो है, सॉरी ये वेब फाइव को एरोप्लेन का इंजन दे देंगे। एंड आप देखिएगा कि कैसे ये स्पीड इंक्रीज़ करते हैं फिर। भाई साहब एरोप्लेन भी फेल है ऑटो पायलट के सामने। Going to approach Valsad station, eight kilometre बाकी है ये जो भी स्टेशन है। यार अपना ओवरटेक हो जाता ना कोई शताब्दी से, भाई साहब because Mumbai से अहमदाबाद शताब्दी जाती तो है, बट मे बी वो थोड़ा टाइमिंग का अप डाउन हो सकता था, या टाइमिंग मैच नहीं करती तो गलत बात हो जाती। और शताब्दी को लेट तो चलाने से रहे, बिफोर टाइम हम चलाएंगे तो सही लगता है। अरे बाप रे, कैसे स्टेशन किया लूप लाइन में डाला रखा है इसको ट्रेन को। One nine double three one Kochuveli Indore weekly express. अरे यार एल्कोमोटिव हॉल्ड ट्रेन थी इसलिए लगता है इसे ओवरटेक करवा दिया। बाय the way overtake होना थोड़ा कॉमन भी है, अगर कोई ट्रेन जो है एल्कोमोटिव से हॉल की गई है और वो एक सौ तीस किलोमीटर पर आवर के सेक्शन में है। Jhansi Bandra terminus superfast express, दोनों सुपरफास्ट थी एक्सप्रेस थी। By the way I think guys express ही थी। इसका आप सभी जानते हैं कि काफ़ी जो है एल्कोमोटिव्स होते हैं उनकी मैक्स स्पीड एक सौ बीस होती है या I think एक सौ पच्चीस भी होती है, कुछ की एक सौ पच्चीस है और कुछ की एक सौ बीस हो सकती है। तो उनकी मैक्स स्पीड मोस्टली एक सौ दस वो मुश्किल से कर पाते हैं अगर ज़्यादा कोचर ट्रेन है तो। और पीछे यार कोई ऐसी ट्रेन चल रही है जिस पे वेब फाइव या वेब सेवन लगा हो और उसका नेम के एंड में लिखा हो शताब्दी या डबल डेकर या राजधानी, तब तो भैया पिटना कॉमन ही बात है। ए भाई रुक जाओ, एक यार इनको चैन नहीं है, वो फाटक बंद हो जाता है और तब भी निकल जाते हैं, रुकते ही नहीं यार।
लगता है पीयूष गोयल जी को बुलाना पड़ेगा M S T S community के लिए। इधर का जो M S T S community में indian railways है उसमें काफ़ी गलत चीज़ें हो रखी हैं, जैसे कि ये फाटक में लोग रुकते नहीं हैं, चले जाते हैं। इनके लिए आर पी एफ लगवाने पड़ेंगे यहाँ पे। सो ऑटो पायलट जी, अब हमारी ट्रेन आप हमको दे दीजिए, हम इसे संभाल लेंगे अगले स्टेशन तक, वलसाड स्टेशन पर, क्योंकि यार हमें करनी होती है रिस्की एंट्री। सो गाइस अभी हम यार पहुंचने वाले ही हैं और वाह यार, जब हम अपने स्टेशन के पास पहुंचने वाले तो हमारी स्पीड बढ़ने लगी। चलिए ट्राई करते हैं कि अस्सी या सेवेंटी की स्पीड में एंट्री करें उस स्टेशन में, जो कि है Valsad station. By the way guys, हमारे यहाँ पे स्टॉप है और हमें ग्रीन सिग्नल दिया गया है उसके बाद भी। Box N H L goods train. वाह यार, कोयला जा रहा है कहीं। भाई ये कहाँ गया हमारा जो है पैसेंजर व्यू? भाई ब्रेक लगा लो। भाई साहब सौ किलोमीटर पर आवर की स्पीड में कौन एंट्री करते हैं? एफ फाइव जी चलिए, आपके ब्रेक्स तो अच्छे हैं, तो अच्छा हुआ यार हमारी ट्रेन रुक जाएगी। बट ज़ीरो पॉइंट टू किलोमीटर पर भी रुकनी नहीं चाहिए। यह ट्रेन अभी तक आई है नहीं स्टेशन में, उसने स्टॉप नहीं लिया और हमें ग्रीन सिग्नल दे रखा है। Not cool, not at all. तो चलिए यहीं पे रोक लेते हैं। वैसे भी आखिरी कुछ तो यार हमारा प्लेटफॉर्म में ही है। Hapa Madgaon weekly superfast express double two nine zero eight. अरे यार ये क्या है? अच्छा एस गाइस, ये जो डबल डेकर है इसमें आपको पैसेंजर व्यू दिया जाता है। पैसेंजर व्यू थोड़ा देखने में अच्छा है, बट यार मेरे को ना गेट पे जो है ट्रैवलिंग करने का मज़ा आता है इस गेम में, तो मैंने क्या किया वो पैसेंजर व्यू थोड़ा एडिट कर दिया।
अब जो पैसेंजर व्यू चालू होगा, जो उसमें शेप यूज़ की जाएगी वो आउटर साइड की यूज़ होगी, मतलब आउटसाइड की। भाई पैसेंजर बैठेंगे या डर रहे हैं यार हमें इनकी ट्रेन में नहीं बैठना, हम मतलब ऐसे ही खड़े हो गए हमारी ट्रेन लेके और कोई बैठ ही नहीं रहा था। वैसे तो गाइस कोई बैठेगा या उतरेगा यार वो भी नहीं दिखता इसमें। I hope updates में आए ऐसी चीज़, पैसेंजर्स भी दिखनी चाहिए। रेलवर्क्स में तो आपको एक बार के लिए दिख भी जाते हैं। तो चलिए हॉर्न बजा देते हैं, इस डिपार्चर का टाइम होने ही वाला है। भाई लोग बैठ जाओ, हमारी Mumbai से Ahmedabad Double Decker Express जो चलती है वो यहाँ से डिपार्ट करने वाली है। चलिए फिफ्टी परसेंट थ्रॉटल पावर से डिपार्ट करेंगे, अच्छी एक्सेलरेशन रहेगी हमारी फिर। ये नहीं कि यार पैसेंजर ट्रेन की तरह चला रहे हैं। वैसे तो गाइस अभी हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, मतलब स्पीड लिमिट है। I think ये वलसाद स्टेशन के आगे जब हम सूरत स्टेशन की साइड जा रहे होते हैं तो उधर एक ब्रिज पड़ता है, उसी की वजह से। एंड ये खड़ी भाई राइट हैंड साइड में कोई B T P N freight train, जिसको हम ऐसा भी कह सकते हैं कि हम, हम उसे ओवरटेक कर रहे हैं। भाई हम खड़े कहाँ हैं यार? इस हमारा जो है गेट तो बंद है ट्रेन का। ऐसे यार स्टंट करना ना अच्छी बात नहीं है, अगर किसी गार्ड साहब ने देख लिया तो फ़ाइन लग जाएगा अच्छे से। चलिए अच्छा है, फिफ्टी परसेंट थ्रॉटल पावर पे यार अपनी ट्रेन रखी है। ऐसे जो स्पीड इंक्रीज हो रही है वो सही है। अभी दो सौ मीटर के बाद हमें जो है वन थर्टी मिल जाएगी, चलिए होने वाली है। Bye bye fifty percent throttle power and let's drive our double decker express at around one thirty, not above. As Mister Pawan Maharaji said that please don't overspeed, so we will try our best to not overspeed while driving the great double decker express.
Let's see कौन सी ट्रेन आ सकती है। अभी जो गई थी वो हापा मत गाँव थी यार, जहाँ तक है। I think Gwalior Pune weekly express. नहीं यार ये तो कोई दूसरी आई है। Double two nine five zero Delhi Sarai Rohilla Bandra terminus superfast express. वाह यार ये लोकोमोटिव काफ़ी अच्छा था। And we just cross some bridge. पता नहीं यार कौन सा ब्रिज है, बट ये भी गाइस देखने में अच्छा लगता है। मतलब राइट हैंड साइड में जो वो रोड है, रोड वाला ब्रिज है एंड इधर रेलवे है। भाई आगे यार अपने को लूप लाइन में डलवा रखा है। लगता है पवन महाराज जी ने कुछ खुराफाती कर रखी है इस एक्टिविटी में। होगी यार लगता है अपनी डबल डेकर एक्सप्रेस ओवरटेक। देखते हैं कौन सी आ रही है पीछे से। वैसे तो हमारा इरादा यार अब ओवर स्पीडिंग का था थोड़ा बहुत, ऐसे बिना ओवर स्पीडिंग के तो यार हमारी वीडियो चल ही नहीं सकती और ना हम गेम खेल सकते अच्छे से। ए भाई भाई कहाँ से आए हो यार तुम ट्रक ड्राइवर ड्राइवर पॉइंट मतलब कुछ इंचेस से बची है भाई वो ट्रक। अगर रियलिटी में होता गाइस, ऐसे तो रियल में होता तो ऐसा है कोई लेके नहीं जाता, भले खड़े करके कोई प्लानिंग होती तब तो कर सकते थे वो लोग। ऐसे यार बैठ के निकालना किसी के बस की बात नहीं है, ये सिर्फ ये सिमुलेशन में ही हो सकता है। वाह यार ओवर स्पीडिंग की बात आई थी तो हमने कर ही दी, ध्यान ही नहीं दिया। चलिए चलते रहिए वेब फाइव जी। ऐसे यार आपकी स्पीड भी अच्छी है, मतलब मैक्सिमम स्पीड, और आपको एक सौ तीस के आसपास चलाना मतलब थोड़ी डिसरिस्पेक्ट हो जाएगी आपकी। भाई रेड हो गया अपना ट्रैक मॉनिटर, बता रहे कि तुम जो स्पीड में चल रहे हो वो डेंजरस स्पीड है इस ट्रैक के लिए। तो चलिए ब्रेक्स लगा लेते हैं, देखते हैं यार क्या होगा यहाँ पे। भाई साहब इमरजेंसी लगाए हैं सौ की स्पीड पे।
लोको पायलट जी ऐसे काम मत करिए। वैसे ये हमारा कुछ काम नहीं था, ये जो लोको पायलट जी इधर बैठे हुए हैं ये सारी इन्हीं की खुराफाती है। हम तो ये जो भी नोटबुक है उसमें लिख देंगे कि ट्रेन ये भाई चला रहे हैं, हम नहीं चला रहे। तो चलिए चलते हैं डुंगरी स्टेशन की लूप लाइन में। Here is your overtake, so don't cross the loop overtake signal. Okay sir, by the way loop overtake का सिग्नल हम क्रॉस क्या करेंगे, वो रेडी हो रखा है, सो रुकना तो पड़ेगा यार। एंड चलिए देखते हैं अपोजिट साइड की ट्रैक से यार कौन सी ट्रेन आ सकती है। एज अप्रोच तो किया गया है वो सिग्नल। अरे यार ये गई भी, वाह यार कौन सी train I with some web five. वाह गाइस क्रॉसिंग देख रहे हैं आप कितनी मतलब शानदार हुई है। ये जो फेंसेज हैं इसके पीछे से यार कुछ चीज़ जाती है ना तो शानदार लगती है वो व्यू। चलिए फिफ्टी मीटर तक लेके चलते हैं। By the way main line का सिग्नल तो ग्रीन हो ही चुका है, पता नहीं यार कौन सी ट्रेन आ रही है। I think आज शताब्दी होगी जहाँ तक मुझे लगता है, या राजधानी भी हो सकती है। जहाँ तक मुझे याद है डबल डेकर की जो प्रायोरिटी है वो राजधानी से तो कम ही है। So web five of Vadodara shed B R C काफ़ी अच्छा आपका रन रहा है अभी तक, काफ़ी अच्छी ड्यूटी हम कर रहे हैं। वो अलग बात है कि ओवर स्पीडिंग यार अच्छी वाली कर दी थी हमने अभी। एंड देखते हैं यार कौन सी ट्रेन आ रही है। I think आ ही गई है, देखते हैं। एफ सेवन ऑन कर लेते हैं तो पता चल जाएगा भाई कौन सी है। Zero nine double zero three Bandra terminus Hazrat Nizamuddin special Rajdhani. वाह यार स्पेशल राजधानी आई है। चलिए अच्छा है, स्पेशल राजधानी की प्रायोरिटी ज़्यादा होगी डबल डेकर से। भाई डुअल वेब फाइव, वाह यार गजब स्पीड में ये तो ओवरटेक कर रही है। बाय the way guys राजधानी है, एक सौ तीस की लिमिट है, तो यार एक सौ तीस पे ही जाएगी जहाँ तक है। बाय बाय स्पेशल राजधानी, आपने हमें ओवरटेक करके यार अच्छे काम नहीं किया। बाय the way guys अपना जो सिग्नल यार वो रेड से येलो तो हो चुका है, मतलब हम उसे क्रॉस कर सकते हैं। तो चलिए क्रॉस करते हैं, मे बी आप सिग्नल हमारे ही हो सारे। इस डबल डेकर यार एक से ज़्यादा ओवरटेक तो पॉसिबल नहीं है। अरे यार ये तो रेड सिग्नल है भाई, अभी भी कुछ आ तो नहीं रहा ना मेन लाइन पे। चलिए सिग्नल जो है हमें मिल चुके हैं हमारी डबल डेकर एक्सप्रेस को, और निकलते हैं अब इस लूप लाइन से, जो कि है स्टेशन की। भाई नेम बताइए कौन सी स्टेशन है? डुंगरी जी। हमारे कंप्यूटर जी यार काफ़ी मेहनती हैं, हमें सब चीज़ बताते हैं कौन सी ट्रेन आ रही है और कौन सा स्टेशन हम क्रॉस करने वाले हैं। अब यार क्रॉसिंग के लिए मालगाड़ी आगे लगता है। I think Lalaguda back line. अरे यार ये क्या है भाई, अबे ट्रेन विदाउट लोको हो रखा है पीछे भैया, इमरजेंसी केस है, ब्रेक लगा लेते हैं और इन्फॉर्मेशन दे देते हैं जो भी है। ये चीज़ क्या हो रही है, ये चीज़ हमने क्या देख ली गाइस। ये वो वाला केस हो गया कि चलती चलती ट्रेन की कपलिंग टूट चुकी है। भाई उस ट्रेन को रुकवा लो यार कोई। और चलिए अपनी ट्रेन को क्या रोकना हो, ऐसा तो देखने मिलता ही रहता है ओपन रेस में। तो मे भी कुछ स्टॉक अवेलेबल नहीं होगा, या जो भी वो वैगन यूज़ किया होगा उनके पीछे जो एम्प्टी एरिया था वो वैगन की शेप फाइल में थोड़ी ख़राबी हो सकती है, या टेक्सचर फाइल जो है अवेलेबल नहीं होगी, इसलिए वो ऐसे खाली दिखाए। वो कपलिंग टूटने वगैरह केस नहीं हुआ है, बट हम एक पॉइंट से उसे कह सकते हैं कि ऐसा हो गया होगा। और यार हम खामखा डर गए और अपनी ट्रेन रोक दी, ये अच्छी बात नहीं है।
सो फ्रेंड्स, अब इस वीडियो के लिए इतना ही। ये जो एक्टिविटी का बाकी का पार्ट है वो नेक्स्ट वीडियोस में कवर करते हैं। एंड ट्राई करता हूँ कि मैं आपको डेली जो है वीडियो अपलोड करूँ। वैसे तो मेरा काम है डेली वीडियो अपलोड करने का ही है, मतलब मंथ वीकली में एक दो अपलोड करने वाले हम नहीं हैं, हम डेली अपलोड करते हैं, बट वो थोड़ी वर्क आ जाता है तो कभी मैं अपलोड नहीं कर पाता हूँ, सॉरी फॉर that. सो अब आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं अगर आपको अच्छी लगी हो तो। आप इसके रिगार्डिंग कमेंट्स भी कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। आप ये भी बता सकते हैं कि आप नेक्स्ट वीडियो कौन सी देखना चाहते हैं, मैं ट्राई करूँगा कि वो बना पाऊँ। सो अपना ख्याल रखें, मेरी वीडियोस देखते रहें। Bye bye all, take care. मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियोस में।